चलिए अब हम बात करेंगे Successive Division का, सक्सेसिव रिमाइंडर्स का, हम सब चीज सिखाएंगे। देखिए सक्सेसिव का मतलब क्या होता है, क्रमिक। क्या होता है? क्रमिक। मेरे भाई इस बात पे एकदम अमल करना, गौर करना। देखिए क्रमिक रूप से भाग देना या क्रम से भाग देना या उत्तरोत्तर भाग देना, तीनों का मतलब होता है बारी बारी से भागफल में भाग देना। समझ रहे हैं बात को? <coughs> समझना है कि Successive Division जो है एक्चुअली होता क्या है, सक्सेसिव रिमाइंडर्स एक्चुअली होता क्या है। मेरे भाई हमने बोला क्रम से भाग देना, क्रमिक रूप से भाग देना या उत्तरोत्तर भाग देना, तीनों का मतलब होता है भागफल में भाग देना, यानी बारी बारी से भागफल में भाग देना। कहने का मतलब है कि Successive Division का मतलब होता है कि एक बार तो आप संख्या में भाग लगाओगे, लेकिन अब जो भाग लगेगा वह पहला से प्राप्त भागफल में यानी कोसेंट में भाग लगेगा, उसके बाद जो आप भाग लगाओगे उससे प्राप्त भागफल में भाग लगाओगे। आप समझ रहे हैं बात को? यह होता है Successive Division। समझ रहे हैं बात को? तो यह बात बिल्कुल आप अपने माइंड में सेट कर लीजिए कि क्रम से भाग देने का बात करें, क्रमिक रूप से भाग देने का बात करें मेरे भाई, या उत्तरोत्तर भाग देने का बात करें, यह तीनों का मतलब होता है बारी बारी से भागफल में भाग देना। एक बार तो संख्या में भाग लगाएंगे, लेकिन उसके बाद अगर भाग लगाना होगा तो उससे प्राप्त भागफल में लगाएंगे। आप एक एग्जाम्पल के तहत हम आपको सिखाते हैं, ध्यान दीजिएगा। देखो मेरे भाई, एक संख्या उठाते हैं 420। क्या उठाते हैं? 420, 420। अब देखिए इसको क्रमिक रूप से हम अगर बोले कि 8, 5 और 4 से डिवाइड कर रहे हैं, किससे किससे? 8, 5 और 4 से। समझिए बात को कि Successive Division actually होता क्या है। हम बारीकी ढंग से आपको सिखाएंगे, आप भी बारीकी ढंग से सीखने का प्रयास कीजिए। मेरे भाई हमने बोला कि Successive Division का मतलब होता है मेरे भाई कि एक बार तो आप संख्या में भाग लगाओगे। अच्छा भाग लगाइए 8 से 420 में, 8 पचे 40, नहीं, अच्छा फिर 8 दूना कितना हो गया आपका 16, कितना रिमाइंडर बच गया आपका, कितना तो 4। अब जो भाग लगाएंगे देखिए 8 से डिवाइड किया, भागफल यानी कोसेंट 52, रिमाइंडर कितना आ गया 4। अब जो हम भाग लगाएंगे वह भाग किस में लगाएंगे, तो 52 में। Successive Division यही कहता है कि एक बार आप संख्या में भाग लगाइए, उसके बाद आपको बारी बारी से भागफल में भाग लगाना है। तो 5 से किस में भाग लगाएंगे, पहला भागफल में 52 में। कितना बार में लगेगा मेरे भाई, 10 बार में, 50। रिमाइंडर कितना दिया, 2।
अब जो भाग लगाएंगे उससे प्राप्त भागफल में दस में चार से कितना बार में लगेगा, तो दो बार में लगेगा, है ना। रिमाइंडर कितना हो गया आपका मेरे भाई, रिमाइंडर कितना हो गया आपका दो। देखिए ऊपर शेष आपके पास क्या क्या बचा, एक बार चार, एक बार दो, एक बार दो। यह जो हो गया आपका ऊपर से नीचे तक जो आप देख रहे हैं, यह है सक्सेसिव रिमाइंडर। क्या है? सक्सेसिव रिमाइंडर है। यह जो है मेरे भाई सक्सेसिव रिमाइंडर्स है। क्या है? Successive remainders. यह जो दो आपको दिख रहा है यह क्या है मेरे भाई, यह है आपका फाइनल क्वोशेंट। क्या है? फाइनल क्वोशेंट, यानी अंतिम भागफल, फाइनल क्वोशेंट। यह क्या है? अंतिम भागफल। तो यह जो एग्जाम्पल देकर के आपको सिखाए Successive Division को, इसी प्रकार का सीएचएसएल में आप देखिएगा पिछले साल में बार बार हर शिफ्ट में एक प्रश्न पूछा जा रहा था और बहुत ही आसान सा प्रश्न था। क्या पूछा जा रहा था? जैसे ऐसे ही प्रश्न बना दीजिए कि एक संख्या को क्रमिक रूप से, है ना, एक संख्या 420 है जिसको क्रमिक रूप से 8 5 4 से विभाजित किया जाता है, तो सक्सेसिव रिमाइंडर बताइए, क्रमिक शेषफल बताइए। तो इसका क्रमिक शेषफल क्या हो जाएगा? चार दो दो। समझ गए होंगे बात। अब आपको हम बारीकी ढंग से समझा दिए कि Successive Division एक्चुअली होता क्या है। हाँ मेरे भाई, Successive Division का मतलब होता है, है ना, बारी बारी से भागफल में भाग लगाना। एक बार तो संख्या में भाग लगाएंगे, लेकिन उसके बाद जो भाग लगेगा उससे प्राप्त क्वोशेंट में भाग लगेगा। समझ गए बात को? <coughs> तो याद रखना इस बात को, क्रमिक रूप से बोले या क्रम से बोला जाए या उत्तरोत्तर बोला जाए, तीनों लफ्ज एक ही हैं। इसका मतलब होता है बारी बारी से भागफल में भाग देना, क्रम से भाग देना, क्रमिक रूप से भाग देना या उत्तरोत्तर भाग देना, तीनों का मतलब क्या होता है? भागफल में भाग देना। या ऊपर से नीचे तक आपका क्या हो गया? सक्सेसिव रिमाइंडर्स हो गया। या नीचे आपका क्या हो गया? फाइनल क्वोशेंट हो गया। पहले आप इस पे गौर फरमा लीजिए, इसके बाद हम प्रश्न की दुनिया में चलते हैं। अभी हमने आपको सिखाया सक्सेसिव रिमाइंडर्स, क्या सिखाया? Successive Division, successive remainders नहीं, सक्सेसिव रिमाइंडर्स। चलिए अब इस पर किस किस प्रकार का प्रश्न आता है हमारे Exam में, हर एक प्रकार के प्रश्न से आपको अवगत कराते हैं। हाँ ध्यान दीजिएगा। देखिए 188 नंबर प्रश्न तक number problems का क्लियर करवा दिया है हमने। एक सौ नवासी है आज से।
एक संख्या में क्रम से तीन, चार एवं पांच से भाग देने पर शेष क्रम से एक, दो, तीन रहता, अंतिम भागफल तीन है, है ना। तो हमसे कहता हुआ संख्या कितना है, लास्ट क्वेश्चन दिया गया, संख्या पूछा है। पहले एक बार बिल्कुल बाई प्रोसेस आपको हम सिखाते हैं। अच्छा, एक बार तीन संख्या से भाग दिया जा रहा है, क्रम से भाग देने का मतलब क्या हुआ, पहला बार तो संख्या में लगाओगे, उसके बाद उससे प्राप्त भागफल में, तो तीन बार भाग दिया जा रहा है, तो एक बार तो संख्या में लगाएंगे, लेकिन दो बार पहला भागफल दूसरा भागफल में भाग लगाया जाएगा। तो हम देखिए एक बार बनाते हैं इसको, हम ऐसा मान लेते हैं कि माना संख्या ए है तथा क्रमिक भागफल बी एवं सी है। समझ गए बात को? माना संख्या ए है तथा क्रमिक भागफल बी एवं सी है, हमने ऐसा मान लिया। अब देखिए ऐसा क्यों माना गया पूछोगे तो हम आपको सिखा दिए हैं, तीन बार भाग दिया जा रहा है तो एक बार तो आप संख्या में भाग लगाओगे मेरे भाई, लेकिन उसके बाद जो दोबारा भाग लगाओगे, दो भागफल चाहिए ना आपको, है ना, तो दो भागफल हमने मान लिया। चलिए एक बॉक्स तैयार कर लीजिए। हाँ ध्यान दीजिएगा, एक बार तो ए में भाग लगेगा संख्या में, उसके बाद उससे प्राप्त भागफल जो हमने बी और सी मान रखा। भाग किससे किससे दिया जा रहा है, तीन से, चार से और पांच से, है ना। इधर लिखेंगे, इधर क्या लिखेंगे, यहाँ लिख देंगे शेष को, क्या लिखेंगे, शेष। अच्छा शेष लिख देते हैं, ऐसे रिमाइंडर लिख दीजिए, शेष लिखने का क्या जरूरत, इधर जो है हम लिख देते हैं यहाँ रिमाइंडर्स को, क्या लिख देंगे, रिमाइंडर्स को। रिमाइंडर्स आपके पास क्या क्या बचा, रिमाइंडर्स आपका दिया गया है वह एक, दो और कितना है आपका तीन। अच्छा अंतिम भागफल कितना है आपका, अंतिम भागफल यहाँ पे होगा, अंतिम भागफल कितना है तीन। हमसे संख्या पूछा जा रहा है। अच्छा एक बात बताइए, संख्या जो है हमने किसको माना है, तो आप बोलोगे सर संख्या तो आपने ए को माना है, बी और सी तो मेरा क्रमिक भागफल है, यानी कि ए का मान ही हमको बताना है। तो ए का मान कैसे निकाले भाई, तो हम नीचे से चलते हैं। कहां से चलते हैं, नीचे से चलते हैं।
क्योंकि देखिए सी में जैसे इसका मतलब क्या हुआ, पहले तीन से ए में भाग दिया गया, रिमाइंडर एक आया, फिर उससे प्राप्त भागफल को हमने बी मान रखा था, फिर अब की बार जो भाग पड़ेगा वो बी में पड़ेगा, उसका भागफल हमने सी मान रखा था, रिमाइंडर दो हो गया। लास्ट में सी में डिवाइड करेंगे, अंतिम भागफल प्रश्न में दिया गया था, लास्ट क्वोशेंट है ना, उसका रिमाइंडर कितना हो गया आपका तीन। चलिए तो सी में भाग दिया जा रहा है पांच से, भागफल तीन, शेषफल तीन, है ना। सी में पांच से भाग दिया जा रहा है, भागफल तीन, शेषफल तीन। नहीं, हमने आपको बताया था इसका फर्स्ट पार्ट में डिवीजन रूल, जो बचपन से आप पढ़ते आ रहे हैं, भाज्य बराबर भाजक गुना भागफल प्लस में शेष। तो सी बराबर क्या हो जाएगा, तो सी में पांच से भाग दिया जा रहा है, भागफल हो गया तीन और शेषफल कितना हो गया आपका तीन, अट्ठारह पंद्रह तीन कितना हो गया आपका अठारह। चलिए तो सी का मान तो निकल करके आ गया। अब बारी किसका, बी। अब देखिए बी हमको संख्या चाहिए, यानी मान किसका निकालना है, तो कहोगे सर ए का निकालना है। किसका निकालना है मेरे भाई, ए का। चलिए अब देखिए बी का मान निकालते हैं। बी में चार से भाग दिया, भागफल सी, शेषफल एक, ये हो जाएगा चार गुना है ना सी प्लस में वन, ये हो जाएगा चार गुना अठारह प्लस में वन, ये हो जाएगा बहत्तर प्लस में एक, यानी कितना मेरे भाई, तो तिहत्तर, बहत्तर प्लस में एक यानी कितना हो गया आपका तिहत्तर, सेवेंटी थ्री। अब बारी संख्या का, जिसको हमने ए मान रखा है, तो ए का मान निकाल लीजिए। ए में भाग किससे दिया जा रहा है मेरे भाई, तो तीन से, नहीं, भागफल जो है आपका क्या है, बी है, और शेषफल क्या हो गया आपका एक, नहीं, ये हो जाएगा तीन गुना है ना तिहत्तर प्लस में कितना हो गया आपका एक, नहीं, तीन गुना बी का मान तिहत्तर प्लस में एक है ना। चलिए इसको कैलकुलेट कर लेते हैं, देख लीजिए अब है ना। अच्छा देखो मेरे भाई कितना हो गया, अच्छा गड़बड़ाया नहीं ना कहीं, बी का मान कितना हो गया अट्ठारह चौक बहत्तर। अच्छा अच्छा यहाँ देखिए वही बोल रहे हैं, आंसर में थोड़ा सा एरर आ रहा था। अच्छा यहाँ पर जो है मिस्टेक हुआ था, क्या मिस्टेक हुआ था कि बी में जो है चार से डिवाइड किया जा रहा था, भागफल सी और शेषफल जो था चला, वह शेषफल आपका क्या था, शेषफल जो था आपका वह कितना था, वह कितना था दो, नहीं शेषफल कितना था दो, तो यह हो गया आपका चार गुना अठारह प्लस में दो, तो बहत्तर प्लस में दो यानी कितना हो गया आपका चौहत्तर। अब बारी ए का यानी संख्या का, तो ए का मान निकाल लीजिए, यानी संख्या का मान जो है सकी आप निकाल लीजिए। तो ए में भाग दिया जा रहा है तीन से, भागफल हो गया बी और शेषफल हो गया आपका कितना एक, है ना। चलिए तो हो जाएगा तीन गुना है ना चौहत्तर प्लस में कितना मेरे भाई एक, है ना। अब देख लीजिए।
222 हो गया और एक, यानी कितना हो जाएगा आपका 223। कितना मेरे भाई? 223 आपका राइट आंसर है, 223 है ना। ऑप्शन कौन सा टिक कीजिएगा? तो ऑप्शन नंबर डी। यह बिल्कुल बाई प्रोसेस हमने आपको सिखाया। तो कहोगे सर क्या इतना लंबा चौड़ा एग्जाम में बना पाएंगे सर? तो देखिए चेला, बहुत आसान सा बात है, आपको इतना लिखने की आवश्यकता नहीं है। आप केवल ईमानदारी से आप दिमाग को जो है मेरे पास लगाइए, बिल्कुल समझा देंगे कैसे एग्जाम में आपको बनाना है। एग्जाम में बस माइंड में आपको यह सेट करना है कि एक संख्या मानना है, उसके बाद जितना बार भाग दिया जा रहा है उसके हिसाब से उतना क्रमिक भागफल आपको मान लेना है। लास्ट क्वेश्चन आपको दिया जाएगा, नीचे से ऊपर सोल्व कर लीजिए, आपका उत्तर कितना निकल करके आ गया, तो कहोगे सर 223 निकल करके आ गया। सी में पांच से भाग दिया जाता, भागफल तीन, शेषफल तीन। बी में चार से भाग दिया, भागफल सी, शेषफल दो। एक में तीन से भाग दिया था, भागफल बी, शेषफल एक, है ना। ए का ही संख्या पूछा था, बी और सी तो मेरा जो था वह क्रमिक यानी सक्सेसिव क्वोशेंट था। क्या था मेरे भाई? सक्सेसिव क्वोशेंट था। चलिए, तो हमने आपको जो बात बताया इस पे पहले बिल्कुल ध्यान रखना है कि क्रम से भाग देने का बात करें, क्रमिक रूप से भाग देने का बात करें, उत्तरोत्तर भाग देने का बात करें, इसका मतलब होता है बारी बारी से भागफल में भाग देना नहीं। चलिए एक प्रश्न भी हमने आपको कराया। अब देखिए आपको हम सिखाएंगे कि इस प्रश्न को हम एग्जाम में कैसे बनाएंगे, ठीक है। अब हम आपको सिखाएंगे कि अगर यह प्रश्न एग्जाम में आ जाए चला, तो अगर आसानी सुविधा पूर्वक अगर आपको सोल्व करना हो तो कैसे सोल्व करोगे। हम बिल्कुल तरकीब आपको सिखा देते हैं, एग्जाम का तरकीब, कैसे एग्जाम में इस प्रकार के प्रश्नों को सोल्व किया जाता है। आराम से गौर फरमाइएगा। अच्छा देखो मेरे भाई, संख्या में क्रमिक रूप से किससे भाग दिया था? तीन चार पांच से। रिमाइंडर आपका क्या था? एक दो, कितना था मेरे भाई? तीन, है ना। लास्ट क्वोशेंट, फाइनल क्वोशेंट कितना दिया गया था? तीन। हमसे क्या पूछा गया था? तो हमसे संख्या पूछा गया। क्या पूछा गया? संख्या पूछा। यही ना संख्या है। यहां पर तो आपका क्रमिक भागफल हो जाएगा, नहीं क्या हो जाएगा? क्रमिक भागफल। चला अब जितना बात बताए हैं उसका निचोड़ आपको बता रहे हैं। देखो मेरे भाई, कुछ मत करना, जो काम आप किए हैं ना प्रोसेस, वही यहां निभाना है। लेफ्ट साइड में गुना का चिन्ह लगाइए, राइट साइड में प्लस का चिन्ह लगाइए, ऊपर मान निकलते चला जाए। पांच तिरी के पंद्रह तीन कितना हो गया मेरे भाई? तो कहोगे सर अठारह हो गया। फिर अब ऊपर का मान निकालते हैं, देखिए वैसे ही आपको वहां भी मिला होगा, सी का मान अठारह। फिर देखिए लेफ्ट साइड में गुना का चिन्ह लगाएंगे, राइट साइड में प्लस का, अठारह चौक बहत्तर दो कितना चौहत्तर। वैसे ही वहां भी बी का मान आपको मिला होगा, लेकिन हमको संख्या चाहिए, सबसे ऊपर वाला चाहिए। चलिए चौहत्तर और तिरी के दो सौ बाईस और एक कितना हो गया मेरे भाई? तो यह हो जाएगा आपका दो सौ तेईस। और यही हकीकत में आपसे पूछा गया था कि संख्या बता दीजिए, अतः चेला बताओ उत्तर कितना हो गया, तो दो सौ तेईस हो गया। ऑप्शन कैसा? तो डी।
क्या एग्ज़ाम में बनाने का तरकीब आपको सिखा दिया ना मेरे भाई कि कैसे आप एग्ज़ाम में इस प्रकार के प्रश्नों को सोल्व करोगे, है ना? तो कुछ नहीं करना है, नीचे से चलिए, लेफ़्ट साइड का कैलकुलेशन गुना में, राइट साइड का कैलकुलेशन करना है प्लस में, लेफ़्ट साइड को गुना करना है, राइट साइड में प्लस का चिन्ह लगाना है, नीचे से ऊपर सोल्व करते चलिए, अपने आप आपको संख्या मिल जाएगा। नहीं तो प्रोसेस से बनाना है तो ऐसे हम मान करके भी आपको दिखा दिए कि कैसे आप आसानी से प्रोसेस से भी सोल्व कर सकते हैं प्रश्न को। बस माइंड में यह बैठा लीजिए कि Successive Division का अर्थ क्या होता है, मतलब क्या होता है। हाँ मेरे भाई, Successive Division का मतलब होता है एक बार तो आप संख्या में भाग लगाओगे, लेकिन उसके बाद जो आपको भाग लगाना होगा उससे प्राप्त कोसेंट में यानी भागफल में भाग लगाना। चलिए अगला प्रश्न पर आ जाते हैं। अब ऐसा ही बनाएंगे। एक संख्या में क्रमिक रूप से, ध्यान दीजिएगा, सात पांच एवं चार से भाग देने शेष एक दो तीन बचता है। चलिए बॉक्स बना लीजिए। क्रमिक रूप से बोला Successive Division है, किससे किससे भाग दिया जा रहा है? तो सात पांच चार से। शेष क्या क्या बच रहा है? एक दो कितना? अंतिम भागफल लास्ट क्वोशेंट कितना दिया गया है? छह। चलिए संख्या हमसे पूछा गया, निकालिए। लेफ्ट साइड का कैलकुलेशन हमने बोला गुना में चलिए, राइट साइड प्लस में चौबीस और तीन कितना हो जाएगा? तो कहोगे सर सत्ताईस हो जाएगा। फिर ऊपर आइए, सत्ताईस गुना पांच एक सौ पैंतीस और प्लस में दो कितना? कहोगे सर एक सौ। फिर देखिए संख्या पर पहुंचने का यहां से है रास्ता, एक सौ सैंतीस गुना सात है ना, तो यह हो जाएगा नौ सौ उनसठ और एक, यानी कितना हो जाएगा आपका नौ सौ साठ। यही पूछा गया था कि वह संख्या बताइए, अतः चेला वह संख्या कितना मेरे भाई? तो कहोगे सर की संख्या जो होगा वह नौ सौ साठ होगा। क्या होगा चेला? नौ सौ साठ होगा, नाइन हंड्रेड सिक्सटी, नौ सौ साठ। हमने आपको बोला ना कि अगर इस बैच को आप पढ़ रहे हो तो जिंदगी में दोबारा कभी भी maths पढ़ने की आवश्यकता नहीं होगी आपको। अगर हो रहा है तो मेरा गलती है, लेकिन अगर आपका कमजोरी है तो वहां जवाबदेह मेरा नहीं है। अगर आप मेहनत नहीं कीजिएगा मेरे साथ तो हम क्या कर सकते हैं? हमारा काम है बोलना, भूकना, समझाना, पढ़ाना। आपका काम है मेरे साथ मेहनत करना, मेरे साथ जो हम बात बताते हैं उसको मेंटेन करके साथ में चलना। तो यह सब बात आपका है। बिल्कुल आप मेरे साथ मेहनत कीजिए, जरूर सब चीज आसान हो जाएगा। जो मुश्किल भी लगता है वह भी आसान कर देंगे, है ना। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, अगला प्रश्न पर आ जाइए। और देखिए यह भी बात आपको हम बोल रहे हैं कि यह सब एसएससी का क्वेश्चन है भाई मेरे, कोई इगी दुगी नहीं है। एसएससी के एग्जाम में पूछा जाता है। बैच आपको हर एक एग्जाम को ध्यान में रख करके पढ़ाया जा रहा है। आगे आ जाइए, एक संख्या को जब क्रमिक रूप से, फिर वही बात है, Successive Division का ही बात है, आठ पाँच छह से डिवाइड किया तो शेष चार दो तीन बचता है। ऐसी न्यूनतम संख्या क्या है, ध्यान दीजिए।
ऐसी न्यूनतम संख्या आपसे पूछा जा रहा है। देखिए ध्यान देना, छूटा नहीं, नहीं कोई प्रश्न क्या है, ऐसी न्यूनतम संख्या। अभी तक आपने दो प्रश्न, अभी तक दो प्रश्न जो आपने देखा मेरे भाई, उसमें लास्ट क्वोशेंट यानी अंतिम भागफल दिया जाता था और आपसे संख्या पूछा जाता था। लेकिन इस प्रकार के प्रश्न में जहां आपसे कह दिया जाए इस प्रकार की छोटी से छोटी संख्या बताइए, इस प्रकार की न्यूनतम संख्या बताइए, तो वहां पर चेला ध्यान रखिएगा कि आपको कभी भी लास्ट क्वोशेंट नहीं दिया जाएगा, कभी भी आपको लास्ट क्वोशेंट नहीं दिया जाएगा। नहीं समझे बात को? तो वहां लास्ट क्वोशेंट नहीं दिया जाएगा तो कहोगे सर क्या करेंगे, तो बता रहे हैं चेला क्या करना है आपको। अगर आपको लास्ट क्वोशेंट नहीं दिया जाए, पहले सब चीज लिख दीजिए, जैसे लिख आठ पाँच छः, रिमाइंडर क्या बचा चार, तो कितना हो गया आपका, लास्ट क्वोशेंट नहीं दिया गया। एक बात आप ध्यान रखिएगा कि अगर लास्ट क्वोशेंट नहीं दिया जाए मेरे भाई, तो अपना मन से सबसे छोटा भागफल क्या लेके चलना है, एक लेके, क्या लेके चलना है, एक लेके। यहाँ कुछ लॉजिक है, उसको हम बारीकी ढंग से आपको सिखाएं। लास्ट क्वेश्चन नहीं देगा तो सबसे छोटा भागफल क्या लेके चलना है, एक लेके चलना। आप जैसे काम करते हैं हम लोग वैसे ही काम करेंगे। लेफ्ट साइड का कैलकुलेशन गुना के साथ और राइट साइड प्लस के साथ। छः और तीन कितना, आगे आ जाइए, नौ पच्चे पैंतालीस और प्लस में दो, पैंतालीस और दो कितना चला, ऊपर आ जाइए, सैंतालीस गुना आठ प्लस में गुना कर लीजिए, यह हो जाएगा आपका कितना, चालीस गुना आठ तीन सौ बीस और छप्पन, तीन सौ बीस हो गया आपका और छप्पन तीन सौ छिहत्तर प्लस में यानी कितना हो जाएगा आपका तीन सौ अस्सी, कितना हो जाएगा तीन सौ अस्सी। यही मेरा सबसे छोटा संख्या क्या है, यही सबसे छोटा संख्या। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका डी, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा डी मेरे भाई। लेकिन यहाँ कंफ्यूजन है, पूछो क्या कंफ्यूजन है सर, बता रहे हैं चेला क्या कंफ्यूजन है। देखिए एक बात सुनिए, आपको लगता होगा कि सबसे छोटा भागफल किसी भी संख्या, दो संख्या के भागफल के दौरान जो है वह एक ही हो सकता है, लेकिन चेला ध्यान रखिएगा ऐसा नहीं, सबसे छोटा क्वोशेंट आपका जीरो भी हो सकता है। जैसे हम बोले मेरे भाई, अगर पांच में जो है अगर हम छः से डिवाइड कर लें, छः से डिवाइड कर लें, तो हम अगर आपसे पूछे कि बताओ इसका क्वोशेंट क्या होगा, जैसे पाँच में छः से हमने आपको डिवाइड करने का बात बोली, तो इसका भागफल एक बार में लगेगा तो कितना बार में लगेगा? ज़ीरो बार में। आपका रिमाइंडर कितना हो जाएगा? तो समझ रहे बात को? हमको आपको ऐसा लगता है कि दो संख्या के भागफल के दौरान सबसे छोटा जो भागफल हुआ करता है वह कितना होता है, लेकिन हमने आपको प्रमाणित करके आपके आंख के सामने ऐसा दो संख्या का भाग लिया है जिसमें आपको कोसेंट यानी भागफल ज़ीरो दिख रहा है। हाँ, लेकिन ऐसा तभी संभव होता है जब वह संख्या जो है यानी वह जो डिविडेंड है वह डिवाइजर से क्या होता है, छोटा होता है। ऐसा तभी संभव होता है जब वह डिविडेंड जो है वह डिवाइजर से क्या होता है, तो छोटा होता है। मेरे भाई क्या होता है? <coughs> तो छोटा होता है। इसलिए सुन लीजिए, तो आप लास्ट क्वोशेंट एक लेकर जो चले हैं, लास्ट क्वोशेंट ज़ीरो लेकर भी प्रश्न हैं। चलिए दिखाते हैं वह भी आपको। भाग किससे किससे दिया जा रहा था? आठ से, पांच से, छह से। रिमाइंडर क्या था आपका? चार दो तीन। लास्ट क्वोशेंट अब क्या लेके चलने के लिए बोले हैं? तो ज़ीरो चला, कितना ज़ीरो। चलिए काम कीजिए, लेफ्ट साइड गुना राइट साइड प्लस, नहीं तो यह हो जाएगा गुना, यह हो जाएगा प्लस ज़ीरो और कितना हो गया तीन। इधर आ जाइए, पाँच तरीके पंद्रह प्लस में दो कितना हो गया, आगे आ जाइए सत्रह आठ एक सौ कितना मेरे भाई है छत्तीस से नहीं, और प्लस में चार यानी एक सौ चालीस, यानी आपका उत्तर एक सौ चालीस। सबसे छोटी संख्या क्या हो सकता है? एक सौ। लेकिन एक बात ध्यान, आज तक जहां तक मेरा नजरिया है, हम 2012 से इस क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, 2012 से पढ़ाने का काम मेरा चालू है, जब हमने इंटर पास किया तो आज तक हमने एसएससी का पेपर देखा है, वहां जो एसएससी बोर्ड, ध्यान दीजिएगा, एसएससी बोर्ड जो उत्तर एक्सेप्ट करती है वह फाइनल क्वोशेंट एक पर, वह कौन एक्सेप्ट करता है? फाइनल क्वोशेंट एक पर, ना कि ज़ीरो। इसलिए मेरा सही उत्तर कौन सा, देखिए उत्तर दोनों सही है, सबसे देखिए अगर सबसे बेस्ट आंसर में जाइएगा तो सबसे छोटा तो भाई 140 है, उसके बाद ही आपका 380 है। लेकिन हम आपको क्या बोल रहे हैं, कि सबसे छोटा भागफल जो एसएससी बोर्ड जो क्वेश्चन एक्सेप्ट करती है, आंसर एक्सेप्ट करती है, वह एक के माध्यम से एक्सेप्ट करती है। इसलिए आपको एग्जाम में उत्तर देना है एक पे। लास्ट क्वेश्चन क्या रख करके देना है, एक पे। भविष्य का बात तब जैसे एक्सेप्ट करेगा तो आगे के बैच में उस तरह का बात बताएंगे, लेकिन अभी तक मेरे द्वारा ऐसा देखा गया, इसलिए हम आपको ऐसा बात बता रहे हैं। देखिए आपके ऑप्शन में भी 140 नहीं है, लेकिन उत्तर आपका 140 निकल करके आया मेरे भाई। क्या हुआ, 140 भी उत्तर आपका आया है। समझ गए बात को? इसलिए आपको उत्तर 140 नहीं करके क्या करना है, 380। क्योंकि देखिए हम बार बार बोलते हैं केवल पढ़ने से नहीं होगा, आपको वह अप्रोच चाहिए जो आपको एग्जाम में सफलता दिलाए। समझ रहे हैं बात को? सफलता दिलाए। खाली विद्वान बनने से कुछ नहीं होने वाला है, आपको हर पहलू को समझना है, आपको एग्जाम के दीवार को कैसे तोड़ना है उसको समझना है। इसलिए उत्तर मेरा 140 नहीं होकर कितना, 300। समझ गए बात को? इसलिए उत्तर 300। आगे आ जाते हैं। कहता हुआ छोटी, फिर देखिए वही बात है, छोटी से छोटी संख्या बात है, उत्तरोत्तर भाग देने का बात किया, Successive Division ही है। लास्ट क्वोशेंट एक लेके चलना है। बना लीजिए बॉक्स जैसे आप बनाते हैं। भाग किससे किससे दिया जा रहा है, पाँच तीन सात। रिमाइंडर आपका क्या क्या है, दो एक दो। फाइनल क्वोशेंट क्या लेके चलने के लिए बोले हैं, तो गुना प्लस सात दो मेरे सत्ताईस और एक अट्ठाईस, एक सौ चालीस अब प्लस में एक सौ बयालीस, कितना एक सौ बयालीस। यही आपका हकीकत में क्या है एक सौ बयालीस। ऑप्शन कौन सा टिक करोगे, कहोगे सर ए नंबर। कौन सा चला? लेकिन इससे भी छोटा संख्या मिलता है कब, जब फाइनल क्वोशेंट जीरो लेकर चलते तब। लेकिन हम जो देखते हैं कि एसएससी जो आज तक उत्तर एक्सेप्ट कर रही है वह एक पर कर रहा है, इसलिए उत्तर एक पर ही आपको देना है। ध्यान दीजिए, जीरो पर भी आपको निकाल करके दिखा देते हैं। चलिए भाग किससे किससे दिया जा रहा है, पाँच तीन सात से। रिमाइंडर आपका दो एक दो है ना। फाइनल क्वोशेंट क्या लेके चलना है, जीरो। हाँ गुना प्लस जीरो प्लस दो दो छः एक पैंतीस और दो प्रकार का सबसे छोटी संख्या सैंतीस। आप जांच भी सकते हैं चेला, जैसे सैंतीस में पाँच से डिवाइड कीजिए, भागफल सात, रिमाइंडर कितना दो। अब जो भाग लगेगा Successive Division का मतलब सात में सात में तीन से डिवाइड करेंगे, रिमाइंडर एक। अब भागफल दो, अब जो भाग लगेगा आपका सात दो में लगेगा, इसका भागफल हो जाएगा जीरो, रिमाइंडर हो जाएगा, आएगा बिल्कुल सब चीज सही आएगा, लेकिन उत्तर जो हमको देना है वो एक सौ बयालीस देना है, लास्ट क्वोशेंट एक रख करके उत्तर देना। हाँ, कहता है 83 को उत्तरोत्तर, देखिए यह सी एच एस एल में पूछा जा रहा था, इस प्रकार का प्रश्न पूछा गया होगा, आप पीछे का पेपर लट के साल भर पीछे चले जाइए, आपको मिल जाए। कहता है 83 को उत्तरोत्तर सात तीन तथा दो से विभाजित किया जाए तो शेषफल आपसे पूछा जा रहा है। 83 को नहीं, किससे किससे डिवाइड करने का बात किया, तो डिवाइड किससे किससे कर रहा है, सात तीन दो से। चलिए एक बार तो सात से डिवाइड कीजिए, कितना लगेगा, ग्यारह सौ, कितना बच जाएगा आपका रिमाइंडर, छह। अब जो भाग लगाएंगे किसमें लगाएंगे, ग्यारह में, यही तो Successive Division है। तीन तरीके नौ, रिमाइंडर कितना हो गया, अब लगाएंगे तीन में दो से एक, रिमाइंडर कितना, ऊपर से नीचे तक आप देख लीजिए, यही सक्सेसिव क्या है, सक्सेसिव सक्सेसिव रिमाइंडर्स, यही सक्सेसिव। छः दो एक, नहीं मेरे भाई, छः दो एक, ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, तो कहोगे सर बी नंबर। क्या हो जाएगा चला, तो बी नंबर आपका, समझ। यह तो एग्जाम्पल ही हम आपको दिए थे, देखिए यह शुरू में ही आपको एग्जाम्पल दिए थे हम कि Successive Division जब आपको सिखा रहे थे तो यही आपको एग्जाम्पल दे करके सिखाए थे। एक संख्या 420 है, इसमें जो है क्रमिक रूप से आठ पाँच चार से डिवाइड किया था, तो आपका सक्सेसिव रिमाइंडर क्या होगा, फाइनल क्वोशेंट क्या होगा, सब आपको सिखाया है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं था। आगे प्रश्न आ जाए, कहता है जब किसी संख्या को उत्तरोत्तर चार और पांच से डिवाइड किया जाता है तो दो बार भाग लगाया जा रहा है, एक बार तो संख्या में लगाएंगे लेकिन एक बार उससे प्राप्त भागफल में लगाएंगे, तो शेषफल जो है आपका क्रमशः एक और चार बचता है। अच्छा, जब इसे क्रमिक रूप से पांच और चार से डिवाइड किया जाता है, जब इसको क्रमिक रूप से पांच और चार से डिवाइड किया जाता है तब आपसे रिमाइंडर पूछा, अब देखो तो चार पांच से डिवाइड कीजिए, पहले संख्या निकाल लेते हैं। चार और पांच से डिवाइड किया जाता है, रिमाइंडर आपका क्या क्या मिलता है, एक और चार बचता नहीं। अच्छा, लास्ट क्वेश्चन तो नहीं किया गया। जब किसी संख्या को चार और पांच से विभाजित किया जाता तो शेष क्रमशः एक और चार बचता, जब इसे क्रमिक रूप से। अब देखिए लास्ट क्वेश्चन नहीं दिया गया, सबसे छोटा आंकड़ा लेके चलते हैं। देखिए उत्तर तो आपका जीरो पे भी आएगा, उत्तर आपका एक पर भी, लेकिन हमने बोला है चला कि एक जो है वह सबसे न्यूनतम संख्या जब पूछा जाता है तब उस स्थिति में बोर्ड के द्वारा वह एक्सेप्टेड उत्तर है, इसलिए एक पर हम आपको बता रहे थे। लेकिन हमको अब संख्या तो नहीं चाहिए, हमको उसका रिमाइंडर चाहिए, फिर तो हम जीरो लेके ही कैलकुलेशन को छोटा कर लेते हैं, क्यों हम एक पे जाएं, चलिए जीरो ले लेते हैं। ध्यान दीजिएगा, यह हो जाएगा पाँच गुना जीरो चार, प्लस में चार, चार, चार चौके सोलह कितना हो जाएगा, तो बात आपको सिखाई दी है, तो वह संख्या कितना हो गया आपका। अब देखिए, अब कहता उसी संख्या को ध्यान देना, सत्रह को ही अगर हम पाँच और चार से डिवाइड डिवाइड कर दीजिए क्रमिक रूप से ही, तो पाँच से कितना बार में, तीन बार में, कितना बच जाएगा दो। फिर देखिए अब की बार चार से, तो आपका रिमाइंडर कितना बार में लगेगा, जीरो बार में, रिमाइंडर कितना हो जाएगा आपका तीन। तो आपसे सक्सेसिव रिमाइंडर आपसे पूछा गया, ही पूछा गया, तो क्रमिक शेषफल यही ना सक्सेसिव रिमाइंडर है, यही आपका रिमाइंडर है, यही आपका सक्सेसिव है, दो और तीन, क्या मेरे भाई दो और तीन है ना, ऑप्शन क्या हो जाएगा सी। यानी हम जीरो लेके चलेंगे तो ज्यादा छोटा, देखिए अगर संख्या का बात होता छोटी से छोटी संख्या तो उत्तर सबसे छोटा तो जीरो पे आता है, लेकिन बोर्ड एक्सेप्टेड उत्तर एक पे होता है, इसलिए हम एक पे आपको दे रहे थे, हम तो सिखाए थे दोनों बात, है ना। लेकिन अगर उससे आगे का प्रश्न कुछ हो तो संख्या कैलकुलेशन छोटा करने के लिए जीरो पे ही आप चलिए, है ना, तो आपके लिए ज्यादा बढ़िया है मेरे भाई। आगे बढ़ जाते हैं। कहता है किसी संख्या को क्रमिक रूप से तीन, चार और सात से भाग देने पर शेष क्रमशः दो, एक एवं चार बचता है। उसी संख्या को पहले संख्या निकाल लीजिए और सबसे छोटा ही निकालेंगे तो उसमें ज्यादा सहूलियत। एक बार भाग दिया जा रहा है किससे किससे, तीन, चार और शेष क्या क्या है, दो, एक और नहीं। तो पहले संख्या नहीं, सबसे छोटा आंकड़ा किस पे आएगा तो जीरो, नहीं उत्तर भले एक पे एक्सेप्टेड होता है, लेफ्ट साइड गुना राइट साइड, ये सब सिखा चुके हैं। जीरो प्लस चार कितना, चार चौके सोलह एक, सत्तर त्रिक इक्यावन और दो, कितना मेरे भाई? इक्यावन और दो तिरपन। यह तो संख्या निकल के आ गया सबसे छोटा। अब कहता इसी संख्या को चौरासी से, देखिए संख्या निकल करके आ गया, अब इसी को अगर चौरासी से डिवाइड करें तो रिमाइंडर क्या होगा? देखिए एक पर भी आप चलिएगा तो भी रिमाइंडर वही आएगा, जीरो पर भी चलिएगा तो भी रिमाइंडर आपका वही आएगा, तो जीरो बार में लगेगा। यहाँ जो आपको रिमाइंडर मिलने वाला है, बताइए जीरो बार में लगेगा तो आपका रिमाइंडर तो 53 ही मिलेगा। क्या मिलेगा? 53। तो रिमाइंडर क्या हो जाएगा? 53। यानी उससे प्राप्त जो संख्या है, है ना, उस संख्या को अगर 84 से डिवाइड करें तो रिमाइंडर क्या होगा? तो कहोगे सर रिमाइंडर जो होगा इसका क्या हो जाएगा? 53 हो जाएगा। क्या हो जाएगा? 53 हो जाएगा। अगले प्रश्न, एक संख्या को क्रमिक रूप से सात, चार और तीन से विभाजित किया जाता है तो क्रमशः जो है पाँच, तीन और दो शेष बचता है। यदि विभाजक का क्रम उलट दिया जाए, देखिए उल्टा भाग देने का, सात चार तीन से जो डिवाइड किया जाता है तीन चार सात से, पहले संख्या निकाल, तो इस प्रकार का सबसे छोटा संख्या ही निकालने में सहूलियत। डिवाइड किया जा रहा है सात चार और तीन, रिमाइंडर मेरा क्या है? रिमाइंडर पाँच तीन कितना दीजिए, सबसे छोटा किस पे आएगा? जीरो पे, जीरो प्लस में दो, चार दूना आठ और तीन सतहत्तर और पाँच कितना हो जाएगा आपका, यानी वह संख्या आ गया आपका एटी टू। सात चार तीन से डिवाइड किया जाता है रिमाइंडर पाँच तीन दो, है ना, तो जीरो दो, चार दूना आठ और तीन ग्यारह, है ना मेरे भाई, ये सतहत्तर और प्लस में पाँच मेरा। चलिए अब इसी संख्या को, जो संख्या आया एटी टू, कहता है अगर उलट करके यानी पलट करके भाग दे, पलट करके भाग देने का मतलब समझ रहे हैं, वहां भाग दिया जा रहा था सात चार तीन, अब जो भाग देंगे वह किससे? तीन चार और सात। क्या दिक्कत है? देखिए मेरे भाई तीन से डिवाइड करेंगे कितना बार में लगेगा? अच्छा तेईस, चौबीस तरीके बहत्तर, पच्चीस तरीके पचहत्तर, छब्बीस, अच्छा कितना बार में मेरे भाई? सत्ताईस बार, सत्ताईस तरीके इक्यासी, कितना हो जाएगा? अब जो भाग लगाएंगे उससे प्राप्त भागफल में छः चौका चौबीस, है ना, सात बार में लगेगा चौबीस, कितना बच गया? तीन। अब देखिए डिवाइड करेंगे तो कितना रिमाइंडर आएगा, सॉरी क्वोशेंट आ जाएगा जीरो, रिमाइंडर कितना आ जाएगा? तो आपका सक्सेसिव रिमाइंडर पूछा, नहीं पूछा गया, तो एक तीन छः आपका सक्सेसिव रिमाइंडर, यही सक्सेस सक्सेस।
ये आपका सक्सेस एक, तीन और छः क्या हो जाएगा मेरे भाई? एक, तीन और छः एकदम बारीकी ढंग से पकड़िए, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट टॉपिक है है ना? और समझना है बारीकी ढंग से आपको, हड़बड़ाना नहीं है इसमें आपको, है ना? एक, तीन, छः आपका उत्तर हो जाएगा, है ना? एक, तीन, छः। चलिए, अगला प्रश्न पर आ जाइए। कहता जब एक संख्या n को क्रमिक रूप से, फिर वही बात है, छह, पांच, सात से डिवाइड किया जाता है, छह, पांच, सात से डिवाइड किया जाता है तो प्राप्त शेषफल क्या है मेरे भाई? तीन, एक और एन का मान पहले निकाल लेते हैं, सबसे छोटा ही निकाल लेते हैं, एन का मान ज्यादा सहूलियत होगा। पांच चौके बीस और एक, एक सौ छब्बीस, एक सौ, एन का मान क्या हो गया? एक सौ, यही एन है आप। अब क्या बोलता है, अगर एन को यानी एक पंद्रह से डिवाइड करें तो रिमाइंडर आपसे पूछा जा रहा है, तो अठी बीस, आपका रिमाइंडर कितना हो जाएगा? कहोगे सर कितना हो जाएगा? नौ हो जाएगा। आपका रिमाइंडर कितना? तो नौ हो जाएगा। ऑप्शन कैसा? तो डी नंबर, आपका रिमाइंडर हो जाएगा नौ, नौ आपका रिमाइंडर नौ हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न आ जाइए, और यह Successive Division का यानी टॉपिक नंबर नौ के पार्ट थ्री का यह लास्ट प्रश्न है। Successive Division, सक्सेसिव रिमाइंडर हमने बारीकी ढंग से समझाया और इस पर सारा प्रश्न आपको प्रैक्टिस करवा दिए। आज के बाद चला इस टॉपिक में कतई आपको कभी भी दिक्कत नहीं होना चाहिए। हाँ, कहता है जब कोई संख्या x को क्रमिक रूप से, ध्यान दीजिएगा, नौ, आठ और सात से विभाजित किया जाता है तो यह क्रमशः जो है चार, पांच और तीन शेष देती है। X का वह मान ज्ञात कीजिए जो बावन सौ और चौवन सौ के बीच में, यानी संख्या वह बताना है जो बावन सौ और चौवन सौ के बीच में है। ध्यान दीजिए, थोड़ा सा दिमाग, थोड़ा सा कुछ बढ़ाने की बात नहीं है, थोड़ा सा थोड़ा सा किससे किससे भाग दिया जा रहा है? नौ, आठ, हाँ, और शेष क्या क्या बचता है? शेष बचता है चार, पांच और कितना? तो देखिए सबसे छोटा लेने के लिए तो जीरो लेके चल सकते हैं, तो यह नहीं होना चाहिए एन के एक्स का मान जो बावन सौ और चौवन सौ के बीच ऐसा करते हैं, लास्ट को के मान लेते हैं, ऊपर की ओर मान निकालिए, सेवन के प्लस में यहाँ आइए, आठ सत्ते छप्पन के चौबीस सौ चौबीस और पाँच, यहाँ जाइए, छप्पन में नौ से गुना कर लीजिए, नौ छक चौवन बचा पाँच, नहीं नौ पचे पैंतालीस और पाँच चार के, अच्छा उनतीस नमा कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा भाई, उनतीस नमा दो सौ इकसठ और चार हो जाएगा आपका, कितना हो जाएगा, समझ गए बात को। यह तो आपका के का मान है, सॉरी ये आपका संख्या आ गया के के रूप में, किसके रूप में आ गया आपका संख्या, तो के के रूप में आ गया। मेरे भाई आराम से बात को समझिए, यहाँ पर जो बात था आपका वह बात यह था कि हमको जो संख्या बताना है, x का मान बताना है, वह बावन सौ और चौवन सौ के बीच का, कहाँ का, बावन सौ और चौवन सौ के बीच का, इसलिए हमने फाइनल कोसेंट एक लेकर चला है। देखिए यही आपका नंबर है, समझ लीजिए यही x का मान है आपका, x का मान क्या है आपका पाँच सौ चार के और प्लस में दो पैंसठ, टू हंड्रेड सिक्स। अब सोचिए के के जगह पर वैसा कौन सा मान रखें चला। देखिए Exam में पूछा हुआ प्रश्न जरूर आसान प्रश्न, थोड़ा सा लॉजिक लगाना है ताकि संख्या बावन सौ, तो देखें भाई ये का मान सिंपल सा बात है, कितना रखना पड़ेगा। आप पूछिए इस तरीके कैसे आप बता दिए, सिंपल सा बात है भाई, 504 में 10 से गुना कीजिएगा पाँच हजार चालीस और दो सौ पैंसठ बावन सौ चौवन मान आ जाएगा, हो गया बात खत्म। तो इसलिए पूछा गया था और इसके बीच का संख्या आपसे पूछा गया था, एक्स का मान हुआ पूछा गया था, अतः वह एक्स का मान क्या हो जाएगा पाँच सौ पाँच हजार चालीस और प्लस में हो गया आपका दो सौ पैंसठ, है ना, दो सौ पैंसठ में चालीस जोड़ लीजिए यानी पाँच हजार कितना हो जाएगा आपका, यह हो जाएगा आपका पाँच हजार तीन सौ यानी सौ पैंसठ और कितना चालीस यानी पाँच हजार तीन सौ पाँच, कितना मेरे भाई पाँच हजार तीन सौ पाँच, यही एक्स का मान होगा। कब, जब के का मान कितना होगा पाँच हजार तीन सौ पाँच। हाँ अगर के का मान ग्यारह रखिएगा तो आंकड़ा जो है बावन सौ चौवन सौ के बीच नहीं होगा, के का मान नौ भी रखिएगा तो पीछे चला जाएगा। तो यानी के का कौन सा मान सुटेबल है ताकि x जो है बावन सौ और चौवन सौ के बीच का मान दे, तो के का जो मान है मेरे भाई वह कितना हो जाएगा आपका, तो के का मान हो जाएगा आपका कितना हो जाएगा आपका दस। समझ गए बात को, दस रखिएगा है ना, तो पाँच हजार चालीस प्लस में दो सौ पैंसठ, पाँच हजार चालीस तो पैंसठ और चालीस यानी तीन सौ पाँच, पाँच हजार तीन। यह था आपका Successive Division जो कि हमने पूरा का पूरा आपको कंप्लीट करवा दिया, सारे प्रश्नों के साथ कंप्लीट।